हेलो मेरे प्यारे बच्चों तो आज हम करने वाले हैं Collins Perfect maths और जिसमें एक्सरसाइज है 11 बी इससे पहले मैंने 11 ए डाला है। आई होप आपने उसको देखा होगा। तो चलो इसको देखते हैं एंड वीडियो को लाइक करना है शेयर करना है सब्सक्राइब करना है राइट तो ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ इसको स्वीकार करना मेरे बच्चों। तो चलो करते हैं, ठीक है? सबसे पहले देखेंगे Direct proportion क्या होता है। Direct proportion में हमने पढ़ा है एक्स अपॉन जो वाई है उसकी वैल्यू जो है वो सेम आनी चाहिए। अगर मैंने यहाँ पे लिया three by six and two by four लिया तो इन दोनों का simplest form one by two आएगा राइट सेम विद दैट तो हम ये कह सकते हैं कि ये Direct proportion में है। Inverse proportion में क्या होता है, जो एक्स अपॉन वाई लिया ना हमने, इसमें क्या करना होता है एक्स इंटू वाई जो है उसकी वैल्यू सेम आनी चाहिए। कैसे? जैसे मैंने यहाँ पे लिया थ्री बाई फोर ले लिया और टू बाई सिक्स ले लिया एंड पहले इन दोनों का ही देख लो। तो इसमें अगर आप देखोगे three into four three into four twelve आ रहा है एंड टू सिक्स आर ट्वेल्व आ रहा है, तो हम कह सकते हैं ये Inverse proportion में है। तो ये एक्स वन और वाई वन हो गया, ये x two and y two, तो मतलब हम कह सकते हैं x one into y one, x one into y one equals to होना चाहिए x two into y two. इसका मल्टीप्लाई से करोगे ट्वेल्व आया तो एक्स वन वाई वन, ये हम करते हैं ना एक्स अपॉन वाई ऐसे करके, ऐसे क्वेश्चन गिवन होंगे, और ये एक्स टू और वाई टू दोनों का मल्टीप्लाई करके सेम वैल्यू आ रही है, तो ये है Inverse proportion. आई होप आपको ये समझ में आया होगा बेसिक कॉन्सेप्ट। सो पहला क्वेश्चन है, देख सकते हैं, ये बताना Inverse proportion में है या नहीं। अब देखो वन इंटू फाइव करोगे तो फाइव आ रहा है, टू फाइव टू टेन जा ट्वेंटी आ रहा है, थ्री फिफ्टीन जा forty five and twenty four जा एटी। क्या ये Inverse proportion में है? इक्वल आया है? नहीं आया, तो ये Inverse proportion में नहीं है। Question number B, five into thirty कर रहे हो तो वन फिफ्टी आ रहा है, फिफ्टीन टेन जा भी वन फिफ्टी आ रहा है, and seventy five into two करोगे तो वन फिफ्टी एंड फिफ्टी थ्री जा वन फिफ्टी। तो क्या ये Inverse proportion में है? यस ऑब्वियसली, तो ये Inverse proportion में है। Question number C, two point five into ten करोगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, फाइव फाइव जा twenty five, one into twenty five करोगे तो twenty five and point two five into hundred करोगे तो भी ट्वेंटी फाइव आएगा, तो ये भी Inverse proportion में है। डी क्वेश्चन नंबर में five into three fifteen, three into five fifteen, one point five into ten fifteen, twelve into one twelve. क्या ये Inverse proportion में है? बताओ, नहीं है, है ना। तो इस तरीके से हमने ये क्वेश्चन नंबर वन का कर लिया। नाउ क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। सो, इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर टू में इन्होंने बोला है given that x and y. Now question number two करेंगे, given that x and y vary inversely find the missing values. First of all हमें इसमें जो इन्होंने दिया है एट बाई थ्री, इसका मल्टीप्लाई करके हमें इन सबको देखना है कि क्या ये इक्वल, मतलब कि कौन सा नंबर यहाँ पे रखोगे तो ये इनवर्स, Inverse proportion में होंगे नंबर सिंपली। तो मैंने वही बताया था ना, x one into y one equals to x two into y two करके देखना है। तो चलो देखते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे पहला क्वेश्चन लिखा है देख सकते हैं, मैंने आपको बताया था x one into y one equals to x two into y two करना है। जस्ट ये फॉर्मूला ध्यान रखना है। तो क्या करना है, अब ये एट इंटू थ्री कर दो। Eight into three equals to हमें ये ट्वेल्व पता है that means twelve y two नहीं पता, ये वाई टू हो गया तो वाई टू लिख दो। अब जब वाई टू इधर लेके आओगे तो क्या होगा, एट इंटू थ्री को डिवाइड कर देगा क्या, ट्वेल्व, राइट। तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर अपॉन में ट्वेल्व, आंसर क्या आ जाएगा टू, राइट। क्या आया टू। वैसे ही अब इसको फाइंड आउट करना है तो फिर से लिखो एट इंटू थ्री, ये पहला का हो गया, दूसरा eight into three equals to हमें एक्स टू नहीं पता, एक्स टू मल्टीप्लाई सिक्स। अब देखो मैं दूसरा बताती हूँ कैसे करना है। ये सिक्स है ना और ये एट इंटू थ्री है, सामने सामने भी डिवीजन होता है, चाहे आप इस तरीके से कर लो चाहे इस तरीके से। थ्री वन जा थ्री एंड थ्री टू जा सिक्स, अब टू वन जा टू, टू फोर जा एट, तो हमारी एक्स टू की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। समझ में आया? नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसी में ये वन हुई, तो eight into three equals to हमें एक्स थ्री पता है, हाँ एक्स टू आप लिख सकते हो यहाँ पे, एक्स टू मैंने लिख दिया था ना, ये एक्स टू और एक्स वन फिर से लिख दो, कोई बात नहीं। एक्स टू तो पता ही है ना, वन मल्टीप्लाई वाई टू। अब देखो वन का मतलब कुछ नहीं होता, तो ये एट इंटू थ्री क्या हो जाएगा, twenty four equals to y two. तो हमें क्या कंक्लूजन निकला, ये, ये और ये, ये यहाँ पे टू हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा हमारा फोर और ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, राइट। आई होप आपको ये समझ में आया होगा क्वेश्चन नंबर वन हमने कैसे किया, ठीक है। बी क्वेश्चन में नंबर में भी हम यही करेंगे, सेवन अपॉन ट्वेंटी लिखा है तो जस्ट लिखो सेवन इंटू ट्वेंटी, हमें जो गिवन वैल्यू है बस उसी को लेके चलना है। सेवन इंटू ट्वेंटी लिया इक्वल्स टू हमें ये पता है, आप यहाँ से भी कर सकते हो, यहीं से कर लो, हमें एक्स टू नहीं पता, एक्स टू इंटू एट कर दो। अब एक्स टू निकालने के लिए एक्स टू इधर करोगे तो ये सेवन इंटू ट्वेंटी को कौन डिवाइड करेगा, eight, seven into twenty divide by eight, answer क्या आएगा, ट्वेंटी इंटू सेवन होता है one forty, and one forty को एट से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस होता है, हाँ तो सेवनटीन पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो हमारी वैल्यू क्या आ गई इसकी, सेवनटीन पॉइंट फाइव, राइट। अब देखो यहाँ पे, अब इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो फिर से लिखो seven into twenty equals to हमें फाइव पता है, वाई टू नहीं पता। अब देखो सामने सामने ही कर लो, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो वाई टू की वैल्यू क्या आ गई हमारी, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, राइट। कैसे किया हमने, आपको समझ में आया होगा। अब यहाँ पे लिख दो ट्वेंटी एट। अब ये पता करना है तो फिर से लिखो seven into twenty equals to sixteen into y two, हमें नहीं पता। अब देखो क्या होगा, फोर फोर जा सिक्सटीन होता है एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी होता है। वाई टू कैसे हो जाएगा, ये सेवन फाइव जा थर्टी फाइव डिवाइड कर दोगे फोर से तो फोर एट जा थर्टी टू होता है एंड फोर एट जा थर्टी टू तो फोर फोर सेवन जा twenty eight and seven point five है ना।
सो, ये था इसका नंबर आंसर आ जाएगा एट पॉइंट सेवन फाइव कुछ नहीं करना बस इक्वल करके जो डिवाइड हो रहा है उसको काट देना है है ना? That's it C question में देख सकते हैं फिर से लिखो ten into six equals to किसके होना चाहिए? ये एक्स टू इंटू थ्री अब देखो क्या डिवाइड हो रहा है सामने सामने ही देख लो। थ्री वन जा थ्री एंड थ्री टू जा सिक्स तो हमारी एक्स टू की वैल्यू क्या आ गई? टेन टू जा ट्वेंटी तो फिल कर दो ट्वेंटी अभी ऐसे ही x ten into six equals to thirty into y two अब देखो क्या डिवाइड हो रहा है। सिक्स वन जा सिक्स सिक्स फाइव जा थर्टी बट फाइव वन जा फाइव एंड फाइव टू जा टेन तो हमारे वाई टू की वैल्यू क्या आ गई? टू तो फिल कर दो टू राइट अब यहाँ पे करना है, फिर टेन इंटू सिक्स लिखो इक्वल्स टू ये एक्स टू इंटू फिफ्टीन अब क्या डिवाइड हो रहा है? फाइव टू ज़ा टेन होता है एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है। और थ्री वन जा थ्री होता है एंड थ्री टू ज़ा सिक्स तो वाई एक्स टू की वैल्यू क्या आ गई? टू इंटू टू फोर तो फोर कर दो। तो इतना आसान है Inverse proportion को करना। Now D is your homework please इसको करना। ठीक है? और मुझे कमेंट करना, है ना? नेक्स्ट करते हैं।